दोस्तों, आप लोगों के कहने पर मैंने वीडियोस में ऑप्शंस डालना शुरू कर दिया है। एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको इससे कुछ सुविधा मिली या फिर नहीं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप ऐसे रोचक प्रश्न देखने वाले हैं जो शायद आपने कभी पहले ना सुना हो, और अगर सुना भी होगा तो शायद आप उसको उत्तर नहीं जानते होंगे। तो प्रश्न ध्यान से देखिएगा और जवाब भी ज़रूर बताइएगा। क्वेश्चन नंबर 1, चांद पर पानी की खोज किस देश ने की थी? आइए मैं आपको ऑप्शंस बताती हूँ। ऑप्शन ए है चीन, B Japan, C Australia, D Bharat. आइए इसका सही जवाब जानते हैं। चांद पर पानी की खोज हमारे भारत देश ने की थी। क्वेश्चन नंबर 2, ऋग्वेद में सबसे प्रमुख देवता कौन है? ऑप्शन ए है इंद्र देवता, बी अग्नि देवता, सी सूर्य देवता, डी ईश्वर देवता। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए इंद्र देवता, जिन्हें ऋग्वेद में सबसे प्रमुख देवता माना गया है। क्वेश्चन नंबर 3, दुनिया में किस शहर में सबसे ज़्यादा कारें हैं, क्या आप जानते हैं? आइए मैं आपको ऑप्शंस देती हूँ। A Delhi, B Mumbai, C Kolkata, D Bangalore. तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए दिल्ली, जहां सबसे ज़्यादा कारें हैं। क्वेश्चन नंबर 4, किस जीव की हड्डी दुनिया में सबसे ज़्यादा मजबूत होती है? अगर आप नहीं जानते तो ऑप्शन सुनिए। ऑप्शन ए है शेर, बी चीता, सी बाघ या फिर डी भालू। दोस्तों, सही उत्तर है ऑप्शन सी बाघ, जिसकी हड्डी दुनिया में सबसे ज़्यादा मजबूत होती है। क्वेश्चन नंबर 5, अब ये बताइए कि दुनिया की सबसे मोटी किताब कौन सी है? आइए ऑप्शंस देखते हैं। A Diamond Sutra, B Shri Haricharitra Murat Sagar, C Ramayan, D Agatha Christie. सही जवाब है option B Shri Haricharitra Murat Sagar. Question number 6, ये बताइए कि दुनिया की सबसे महंगी करेंसी कौन सी है? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं। ए है बेलारूसियन डॉलर, बी कुवैती दिनार, सी यूरो या फिर डी बहरीन दिनार। सही उत्तर होगा ऑप्शन बी कुवैती दिनार, जो दुनिया की सबसे महंगी करेंसी है। क्वेश्चन नंबर 7, हमारे शरीर का ऐसा कौन सा अंग है जहां ब्लड सप्लाई नहीं होता? आइए ऑप्शंस देखते हैं। ए है कॉर्निया, बी नाभि, सी कोहनी या फिर डी नाखून। तो देखिए, सही जवाब होगा ऑप्शन ए कॉर्निया, जहां पर ब्लड सप्लाई नहीं होती। क्वेश्चन नंबर 8, रेलवे को कितने जोन में बांटा गया है, क्या आप जानते हैं?
Option A 14 zone, B 16 zone, C 18 zone, D 20 zone. सही जवाब होगा ऑप्शन सी, रेलवे को 18 जोन में बांटा गया है। क्वेश्चन नंबर 9, सूरज किससे मिलकर बना हुआ है ये बताइए। ऑप्शन ए है लिथियम और हाइड्रोजन, बी हाइड्रोजन और हीलियम, सी बोरोन और कार्बन, डी नियॉन और कार्बन डाइऑक्साइड। सही आंसर है ऑप्शन बी, सूरज हाइड्रोजन और हीलियम से मिलकर बना हुआ है। क्वेश्चन नंबर 10, अब ये बताइए कि इंसान के शरीर का कौन सा अंग बिजली पैदा कर सकता है? आइए हम आपको बताते हैं। इंसान के शरीर का मस्तिष्क एक ऐसा अंग है जो बिजली पैदा कर सकता है। मस्तिष्क में मौजूद न्यूरॉन सेल्स बिजली पैदा कर सूचनाएं संचरित करती हैं। और देखिए, हमारा दिमाग 15 वोल्ट तक बिजली पैदा कर सकता है। दोस्तों, क्या आप ये पहले से जानते थे कि हमारा दिमाग बिजली भी पैदा कर सकता है? दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आप ऐसे ही पढ़ते रहिए और अपनी नॉलेज इंक्रीज करते रहिए। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।